लोकसभा चुनाव चल रहे हैं और ऐसे में वार प्रतिवार BJP और कांग्रेस पे चल रहा है। आज Amit Shah ने एक बड़ा बयान दिया है कि लगातार जो अंबेडकर जी का कानून है उसे खत्म करने का प्रयास कांग्रेस का चल रहा है। इस मुद्दे पर बात करने के लिए कांग्रेस के सीनियर लीडर दीपक जी हमारे साथ मौजूद हैं। Amit Shah जी के बयान को सुना होगा आपने, बड़ा हमला किया उन्होंने आज।
Amit Shah जी का सफाई भी सुनी है जिसकी बात आप कर रहे हैं। Amit Shah जी का एक पुराना वीडियो भी वायरल है। Amit Shah जी छोड़ दीजिए, संघ प्रमुख का पुराना वीडियो वायरल, इसमें वो कह रहे हैं कि आरक्षण की समीक्षा होनी चाहिए। तो मुझे लगता है भारतीय जनता पार्टी पूरी तरह फंस चुकी है। मोदी जी के गुजरात के संदर्भ में भी एक बयान आ चुका है, उन्होंने किस जाति किस जाति में करके किसका आरक्षण छीना था। देखिए, ये चीज़ें स्पष्ट हैं। कहा जाता है झूठ की काठी एक बार नहीं चढ़ती, भाजपा ने दो बार चढ़ा ली। जली हुई काठी को दोबारा चढ़ाएंगे, जल जाएगी तो जल गई है उनकी। अब उनका न झूठ चलने वाला है न फरेब चलने वाला है। देश पूरी तरह से कांग्रेस पार्टी के साथ खड़ा है, कांग्रेस पार्टी की गारंटी के साथ खड़ा है। हिंदुस्तान से विकास छीनकर कुछ चंद उद्योगपतियों के बेचने वालों के खिलाफ खड़ा है, यहाँ से बेरोजगार बढ़ाने वालों के खिलाफ खड़ा है, डीजल पेट्रोल गैस सिलेंडर सहित तमाम चीज़ों के दाम बढ़ाने वालों के खिलाफ खड़ा है। जिस तरह से एक एक कर कर यहाँ के हिंदुस्तान के लोगों का अपमान विदेश की धरती पर जाकर भारतीय जनता पार्टी के शीर्ष नेतृत्व द्वारा किया गया, उनके खिलाफ खड़ा है। तो अब पहले और दूसरे फेज के चुनाव में भारतीय जनता पार्टी साफ हो गई है। बचे हुए फेज में भारतीय जनता पार्टी हाफ हो जाएगी। न झूठ चलेगा न फरेब चलेगा। सिर्फ राहुल गांधी जी की जो तपस्या थी दस हज़ार किलोमीटर चलने की, भारत को एकजुट करने की, कांग्रेस पार्टी की जो संघर्ष और उनकी गारंटियों का भरोसा रहेगा, अब सिर्फ वही चलेगा।
Amit Shah ने एक बयान और दिया है कि राहुल गांधी और प्रियंका गांधी लड़ेंगे या नहीं लड़ेंगे तो नहीं पता, लेकिन उनका आत्मविश्वास डगमगा गया है, वो अपने गढ़ कहे जाने वाली सीटों में लड़ने को तैयार नहीं है।
Amit Shah जी चाहते हैं कि स्मृति ईरानी हारेंगी। निश्चित रूप से Amit Shah जी की इच्छा अमेठी में भी कांग्रेस पूरी करेगी और पूरे देश में भी उनकी इच्छा कांग्रेस पार्टी पूरी करेगी, भारतीय जनता पार्टी को हराकर।
मैं अमेठी में घूम रहा हूँ, लोगों से मिल रहा हूँ, बातचीत कर रहा हूँ, जनता भी कहीं ना कहीं ये भ्रम हो रहा है, उनके भ्रमित हो गई है कि आखिरकार राहुल गांधी आएंगे, प्रियंका जी आएंगे, तारीख पर तारीख क्यों?
कोई भ्रम नहीं है। इस भ्रम को भारतीय जनता पार्टी के एक विधायक ने तोड़ा। जिस तरह से कल भारतीय जनता पार्टी अपने नामांकन जुलूस में हमारे कांग्रेस कार्यालय में उनके अराजक तत्व, उनके अपराधी गुंडे घुसे, तोड़फोड़ की, कुछ हमारे कार्यकर्ताओं से हाथापाई भी की और उस बात पे मुहर भारतीय जनता पार्टी के विधायक पूर्व मंत्री आदरणीय सुरेश पासी जी ने लगाया। उन्होंने कहा कि विधायक को रोका जाता है, गुंडे मवाली हिस्ट्री सीटर गैंगस्टर घूमते हैं। तो हम नहीं कह रहे हैं, उनके विधायक कह रहे हैं। तस्वीरें गवाही दे रही हैं कांग्रेस कार्यालय में घुसने की, अराजकता फैलाए जाने के प्रमाण हैं। तो अमेठी मोहब्बत की धरती रही है।
अमेठी सूफी संतों की धरती रही जिन्होंने मोहब्बत के पैगाम दिए। यहाँ पर बड़े बड़े शायर और साहित्यकार पैदा हुए हैं। अमेठी का नाम विकास के कारण चाहे राजू जी से लेकर राहुल गांधी जी तक पूरी दुनिया में जाना गया है। तो अराजकता, नफरत, गुंडई, हमारे सुरेश पासी जी के शब्दों में गैंगस्टरों द्वारा पार्टी का संचालन किया जाना, ये कभी नहीं रहा है।
शुक्रिया हमसे बात करने के लिए। तो आपने सुना कांग्रेस के सीनियर लीडर दीपक जी का साफ तौर पे कहना है कि अमेठी में कोई कंफ्यूजन नहीं है और जल्द उन नामों की घोषणा भी होगी, तारीख भी आएगी और राहुल गांधी अमेठी से चुनाव लड़ेंगे। कैमरा पर्सन शुभम पाल के साथ संजय प्रताप सिंह, Bharat Samachar, अमेठी।